नमस्कार दोस्तो आप सभी लोग बादाम खाने के फाइदे तो जानते होंगे लेकिन आज मैं आपको रोजाना 4-5 बादाम भीगो कर खाने के फाइदे बताने माला हूँ क्योंकि अगर आप रोज रात में बादाम भीगो कर रख देते हैं और सुबा उस बादाम का सेवन करते हैं तो यह आपके स्वास्त के लिए और भी लापकारी हो जाता है तो चलिए दोस्तो जानते हैं बादाम को भीगो कर खाने के फायदे के बारे में दोस्तो सुखे हुए बादाम के मुकाबले भीगे हुए बादाम आपके पाचन क्रिया के लिए काफी अच्छे होते हैं दोस्तो बादाम के अंदर monosaturated fats मौजूद होते हैं जो कि आपके भूप को भी control करने का काम करते हैं जिसके वज़े से आप अपने वजन को भी नियंदरन कर पाते हैं दोस्तो अगर आप रोज सुबा चार से पाँच भीगे हुए बादाम खाते हैं तो इससे आपकी memory भी काफी अच्छी होती है और आपका दिमाग स्वस्थ और निरोग बना रहता है इसके अलावा भीग हुए बादाम में ज्यादा मात्रा में पोटेसियम और कम मात्रा में सोडियम पाये जाता है जिसके वज़े से यह आपके blood pressure को control करने का काम करता है और साथ में अन्य दिल से जुड़ी समस्याओं से भी आपको बचाता है दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपकी skin स्वस्त रहे और लंबे समय तक आपको जुरियों का सामना ना करना पड़े तो आप रोज सुबा चार से पांच बादाम खाना सुरू कर दीजे यह आपके skin के लिए भी काफी लाबदायक होता है इसके अलावा अगर आपका immune system weak है तो भी आप रोज सुबा चार से पांच बादाम भीगो कर जरूर खाएं इससे आपका immune system मजबूत होगा जिसके वज़े से आप अपने आपको तरह तरह की बिमारियों से बचा पाएंगे दोस्तो बादाम में omega 3 और 6 fatty acid मौजूद होता है जो कि आपके बालों की जड़ों में रक्त के प्रभा को बेहतर बनाने का काम करता है जिसके वज़े से आपके बाल मजबूत और स्वस्थ बने रहते हैं दोस्तो अगर आप रोज सुबा भीगे हुए बादाम खाते हैं तो इससे आपके शरीर में फॉस्फोरस मिल जाता है जिसके वज़े से आपकी हड़ियां स्वस्थ और मजबूत बनी रहती हैं तो दोस्तो यह रही है एक और स्वास्त की वीडियो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कल दीजेगा अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद